यूपी में हुई एक ऐसी शादी जिस पर सैटिलाइट से रखी गई नजर अमेरिका से आई खुब सुरद दुलहन और दुलहा बना मुरादाबाद का बरबर जी हाँ यूपी में इस शादी में अमेरिका की भी नजर थी जहां अमेरिकन लड़की और हिंदुस्तानी लड़ इलाके में चर्चा का विश्य बना हुआ है इलाके में पहला मामला है कि अमेरिकन यूटी ने कुंद्रकी के छोटे से गाउं के यूवक को अपना हमसबर चुना है दो साल पहले सोन्या और सालिम की सोशल मीडिया के माध्यम से दोस्ती हुई थी आपको बता दे चले कि इस लेकर आया अमेरिका से शादी रचाने भारत आई सोन्या की सुरक्षा के मदे नजर अमेरिकन दूताबास के इस तर्थ से भी मौन्टरिंग की जा रही थी खबर है कि सोन्या और सालिम के विवाई कारिकम पर सैटलाइट के माध्यम से नजर रखी जा रही थी हाला कि शाद वालों से वो खुब बाते कर रही है सोनिय का पदी सालिम अंग्रेजी में उससे बात कर लेता है सरसुनाल वालों का कहना है कि सोनिय हिंदी और ओडू बोलना लिखना पढ़ना सीख रही है साली ने बताया कि हम लोग अक्सर सोशल मीडिया के माध्यम से हम बाते करते थे मैं इसके बात होते होते शादी तक पहुच गई साथी इसके बात होते होते यह बोलते के हम इंग्लिस सीखनी है यह मेरे साथ कीडिंग करते थे फिर मैंने इंसा बोला कि हम परसनली नमबर दो उसके बाद में बता हुआ आपको सिकांगा तो बात होते होते हैं यहां लोगए आपको पताई है क्या करते हैं नियू यूर्क रोर्जिस्टर नट बैर बट फिर भी थोड़ा वो फील हो रहा डर साभी यानि अभी इंक्व अगेली आज अमेरिका सोड के आगी जी अकेली आए हाँ जी अकेली यानि फेस्बुक से शुरू हुआ प्यार मुरादाबाद आकर मुकमल हुआ और इसके लिए सोन्या अमेरिका से अकेले ही मुरादाबाद आ गयी वाख़ए इश्क में सरहत की कोई दीवार नहीं होती शारे से दो की की आपू